तीन चीज होता है यार, एक ट्राइंगल में कितना चीज होता है, तीन, राइट, हाइपोर्टनिस, ऑपोजिट और एड़ेसेट, इसका मतलब समझेंगे यार, बहुत जादा अराम से समझेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, तो बच्चो ये है वो एंगल एक्स, ये क्या है, बत जो साइड एंगल के साथ है, उसे क्या नाम दिया गया, अरे बोलो, एड़ेसेंट, जो, हाँ हाँ, मिल जाएगा, जो एंगल, एक साइड के साथ है, उसका नाम दे दिया गया, एड़ेसेंट, एड़ेसेंट, एड़ेसेंट का मतलब क्या होता है, पता है, ये बेस नहीं है अचा इंत्या तो बहुत बच्चे क्या करते न बच्चे बोलते सर यही बेस है अचा इक है आना यार यह Nhगल अगर मान लो क्या मानेंगे सर अर देख तुले भाई यह वाई है बच्चा यह वाई है तो य के लिए देखते हैं कॉन इंच्छा आंजर करेगा y है तो y के लिए adjacent कौन सा side होगा y के लिए adjacent कौन सा side होगा बदा y के लिए adjacent side कौन सा होगा बहुत सही ये वाला side अगर मान लो इसको हम लोग प्यार से naming कर देते हैं तो y के लिए जो adjacent side होगी वो होगी a b correct? कोई दिक्कत? नहीं तो इसलिए बच्चों ऐसे माँ सोचना है कि base, base, base perpendicular, perpendicular, perpendicular नहीं concept बड़ा clear है जो angle होता है उसके उसके साथ वाली जो side होती है उसे adjacent कहा जाता है तो y के लिए adjacent क्या है? अरे धुरूफ number में क्या रखा है? number बहुत छोटी quantity है तो इस पर ध्यान दे दे y के लिए adjacent side क्या है? a, very good यार तुम लोग बहुत होशी हार हो तो y के लिए adjacent side है a, b, बहुत सही अब ध्यान से देखना बच्चो x के लिए x के opposite जो side होती है ये angle x है opposite देख रहा है क्या देख रहा है? a, b तो इसलिए उसके लिए opposite हो गया a, b पर अगर तुम से मैं पूछू कि y के लिए come on, y'all y के लिए इसलिए opposite क्या होगा? y के लिए opposite क्या होगा? बदा y के लिए opposite side क्या होगा? c, b बड़े होश यार हो तुम लोग पिलकुल hypotenuse कभी change नहीं होगा hypotenuse का बस a की value है जो है क्या ये concept बहुत ज़्यादा clear है किसी बच्चे को कोई भी तरह का दर्द any pain कोई भी दर्द बच्चो अरे देख बालक ये अगर x है तो x के 7 वाली जो side है that is called adjacent उसकी opposite वाले side को कहा कहा जाता है opposite इसी तरीके से बेटा ये y है तो इसके 7 वाली जो side है उसको adjacent और उसके opposite वाले को opposite सही है ना चलो आगे बढ़ते हैं यार